नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes पे। दोस्तों TGT PGT की अपडेट इस वीडियो में आपको मिलेगी और चयन बोर्ड पर एक बार फिर एक विशाल धरना होने जा रहा है। छात्रों की बहुत सारी मांगें हैं और छात्र उन मांगों को लेकर एक बार फिर एक धरना करने जा रहे हैं और ये धरना इतना आसान नहीं होगा कि किसी भी तरह से उनको संतुष्ट कर दिया जाए, आश्वासन दे दिया जाए। यह धरना एक विशाल धरना है और जब तक मांगें पूरी नहीं होंगी तब तक ये धरना चलता रहेगा। और जो प्रमुख मांगे हैं आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। छात्र, जो छात्र हैं सब अपील कर रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा छात्रों को इसमें जोड़ने के लिए। देखिए श्वेता चौधरी जी की अपील है यहाँ पे आपको दिखाई दे रही होगी और पूरी डिटेल इसमें दिखाएंगे क्या कहना चाह रही हैं और बाकी लोग धरने में किस तरह से छात्रों को जोड़ रहे हैं उसके बारे में भी बताएंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक किया कीजिए, क्योंकि आपके वीडियो लाइक करने से और इस तरह के वीडियो बनाने के लिए उत्साह आता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कम से कम आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे और शेयर भी करेंगे अपने दोस्तों के साथ। दोस्तों सबसे पहले ये अपील देखते हैं। देखिए ये श्वेता चौधरी जी का कमेंट है और इन्होंने लिखा है, सर पहले 2016 टीजीटी इंग्लिश का रिजल्ट निकलवाने के लिए प्लीज़ हेल्प कीजिए हमारी। आपके जो भी फ्रेंड्स या स्टूडेंट्स प्रयागराज के आसपास के हों उनको 17 दिसंबर के धरने के लिए बोर्ड पर पहुंचने के लिए कहिए, प्लीज़, आपकी बहुत मेहरबानी होगी। तो देखिए हमने आपकी अपील जो थी ये छात्रों तक भी पहुंचा दी और छात्र इस बात को बहुत अच्छी तरह से समझ भी रहे हैं कि आखिर ये धरना इम्पोर्टेंट क्यों है। अब ये तो एक छात्र की, एक छात्रा की अपील थी। अब हम आपके जो छात्रों के जो नेता हैं विक्की खान जी, उनका क्या कहना है उसके बारे में आपको बता दें और प्रमुख मांगे भी आपको दिखा देते हैं। दोस्तों विक्की खान जी का देखिए यहाँ पे मैसेज है और इसमें समाचार पत्र में भी ये चीज़ छपी हुई है। इसमें बोला गया कि 17 दिसंबर को धरना किया जाएगा और 17 दिसंबर को जो है ये जो धरना होगा ये इस बार जो है इसमें प्रदेश के विभिन्न जिलों में रहने वाले अभ्यर्थी इसमें शामिल होंगे और प्रतियोगियों की मांगें व समस्याओं को चयन बोर्ड को गंभीरता से लेना होगा। अगर गंभीरता से नहीं लेंगे तो इस बार जो है ये खाली एक वार्ता नहीं होगी, क्योंकि अभ्यर्थी प्रतियोगी अब शांत नहीं बैठेंगे, आर पार की लड़ाई छेड़ी जाएगी। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, इसके लिए ज़रूरत पड़ी तो भूख हड़ताल भी शुरू की जाएगी। मांगे क्या है आखिर, क्या चाहते हैं आखिर प्रतियोगी छात्र, उनकी मांगे क्या है, तो आप यहाँ पे मांगे देख लीजिए इनकी क्या है। ये छात्र चाहते हैं कि नया संशोधित विज्ञापन 2020 का अतिशीघ्र जारी किया जाए। हालांकि ये विज्ञापन जो है दिसंबर के लास्ट वीक में जारी करने की बात हो रही है। नए संशोधित विज्ञापन में तदर्थ शिक्षकों को भारांक 35 से कम किया जाए। अभी तो 35 से ज़्यादा करने की बात चल रही है और लेकिन छात्र चाहते हैं कि 35 से कम किया जाए। तदर्थ शिक्षकों को भारांक 35 नंबर या उससे अधिक चयन बोर्ड द्वारा दिया जाता है तो तदर्थ शिक्षकों के पदों को मूल विज्ञापन से अलग उनकी अलग से परीक्षा कराई जाए। तो परीक्षा उनकी अलग से कराई जाए, उनकी उस हिसाब से भर्ती कराई जाए। उनके जो पद खाली पड़े हैं चौंतीस हज़ार के आसपास उनके पद खाली पड़े हैं, तो उनके चौंतीस हज़ार पदों के लिए तदर्थ शिक्षकों के अलग से विज्ञापन निकाल कर भर्ती कराई जाए और जो पंद्रह हज़ार पद आए हैं इसमें फ्रेश कैंडिडेट को ही रहने दिया जाए। ये इनकी एक मांग है। हालांकि इस मांग को चयन बोर्ड कितनी गंभीरता से लेगा इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन ये विज्ञापन तो ज़रूर जारी किया जा सकता है। और इसके बाद सामाजिक विज्ञान साक्षात्कार की तिथि घोषित करने की बात की जा की जा रही है यहाँ पे, तो इसको भी गंभीरता से आयोग ले सकता है। तो ये दोनों तो टिक हो गए, इन दोनों को गंभीरता से लिया जा सकता है। जीव विज्ञान की परीक्षा तिथि जल्द घोषित की जाए, ये अगर छात्र प्रेशर देंगे तो ये चीज़ भी आयोग को मान लेनी चाहिए या आयोग मान लेगा इसको भी। 2011 के लिखित परीक्षा परिणाम को अतिशीघ्र घोषित किया जाए, इसमें आयोग आनाकानी कर सकता है, आयोग इसमें विलंब कर सकता है। TGT PGT के बारे में जो आ, कुछ परीक्षाएं छूटी हुई हैं, तो टीजीटी विज्ञान, गणित, कला, संस्कृत और प्रवक्ता संस्कृत, प्रवक्ता कला, प्रवक्ता हिंदी, प्रवक्ता अंग्रेजी के अंतिम परिणाम जो है ये घोषित किए जाने हैं, इसके बारे में तत्परता आयोग दिखा सकता है। तो ये छात्रों की मांगे हैं जिसमें आयोग क्या-क्या कर सकता है, क्या नहीं कर सकता है, उसके बारे में अनुमानता है जो होना चाहिए अभी मैंने आपको बता दिया है। अब यहाँ पे देखिए आपके लिए ज़रूरी है कि ये तदर्थ शिक्षकों वाला ये मामला आपका थोड़ा सा फंस रहा है, इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता अभी। बाकी सारी चीज़ें तो यहाँ पे आयोग मान सकता है अगर वो गंभीर है छात्रों के लिए तो। और तदर्थ शिक्षकों का जो मामला है वो इस भर्ती प्रक्रिया को जटिल बना रहा है, आपके चयन में दिक्कतें खड़ी कर रहा है, क्योंकि आप फ्रेश कैंडिडेट हैं, आपको बहुत सारी प्रॉब्लम आएंगी और बहुत सारे पद इस बार की TGT PGT की भर्ती में आए थे, ऐसे पद आए थे जिस पे सिलेक्शन लेना बहुत ही आसान था, पदों की संख्या काफ़ी ज़्यादा थी, रिटन एग्जाम है, खाली लिखित परीक्षा है, लेकिन ये तदर्थ शिक्षकों के मामले ने इस पूरी प्रक्रिया को उलझा दिया है। अब आपको कठिन परिश्रम करना पड़ेगा और जैसा कि माना जा रहा है कि मार्च के लास्ट या अप्रैल के फर्स्ट वीक में अगर एग्ज़ाम हो जाता है तो आपको बिल्कुल तैयार रहना पड़ेगा। अगर आप चूक गए, थोड़ी सी भी अगर आपने लापरवाही कर दी तो चूक जाएंगे इस परीक्षा में और इंटर कॉलेज में अध्यापक बनते बनते रह जाएंगे। तो इसलिए कमर कस लीजिए, आज से अभी से पढ़ाई बिल्कुल शुरू कर दीजिए। तो दोस्तों ये थी अपडेट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।